amazon customer service में आपका स्वागत है। मेरा नाम सुकेश है। बेहतर सहायता के लिए नाम जान सकती हूँ आपका?
जी, मेरा नाम सोमू है। मैं दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप amazon customer care से बात कैसे कर सकते हो। तो अगर आपने अमेजोन से कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया है और उससे जुड़ी कोई प्रॉब्लम है और आप customer care से बात करना चाहते हो तो कैसे करोगे, आज हम आपको बताएंगे। तो चलिए फिर video को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये video पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आप अमेजोन को ओपन कर लेंगे। उसके बाद में नीचे की साइड में आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर आप दोस्तों ऐसे स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको कस्टमर service का ऑप्शन मिल जाएगा, ये आप देख सकते हो। आप कस्टमर service पे क्लिक करेंगे। फिर आप दोस्तों यहाँ पे नीचे आएंगे और नीचे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, chat with us, talk to us. तो आप यहाँ पे बात करेंगे तो इसके लिए आपको टॉक टू अस पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपके प्रोडक्ट ओपन हो जाएंगे और जिस भी प्रोडक्ट से जुड़ी आपको प्रॉब्लम है, जिस प्रोडक्ट से रिलेटेड आप customer care से बात करना चाहते हो उसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने ये फ़ोन ऑर्डर किया था और फिर कैंसिल किया तो इसका पेमेंट अभी रिफंड नहीं हुआ है, तो इसके रिलेटेड हमें बात करना है तो मैं इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर लूँगा। तो आपका कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है अदर, ठीक है, तो आप अपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद में आप रीजन चूज कर लेना, जैसे कि मैं यहाँ पे माई ऑर्डर is cancelled को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में मैं when will I receive my refund पे क्लिक करूँगा और आप अपने हिसाब से अपने प्रॉब्लम को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। फिर आपके सामने ऐसा पेज आ जाएगा, नीचे आपको यहाँ पे कंटिन्यू टू customer service का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। गाइज यहाँ पे आपका फ़ोन नंबर ऑलरेडी आ जाएगा, अगर नहीं आता है तो आप अपना अमेजोन वाला मोबाइल नंबर डाल देंगे क्योंकि इसी नंबर पे कॉल आएगा। यहाँ पे लैंग्वेज ऑलरेडी हिंदी सिलेक्ट होता है, ओके, तो यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट होना चाहिए। जस्ट आप यहाँ पे नीचे कॉल मी नाउ पे क्लिक कर देना और जैसे आप कॉल मी नाउ पे क्लिक करोगे एक सेकंड के अंदर आपके पास अमेजोन की तरफ से कॉल आ जाएगा। जैसे कि मेरे पास आ चुका है, मैं इसको रिसीव कर लेता हूँ।
Not request this call.
अब गाइज यहाँ पे थोड़ा आप एक मिनट तक वेट करना।
अमेज़न ग्राहक सेवा में आपका स्वागत है। amazon customer service में आपका स्वागत है। मेरा नाम सुकेश है। बेहतर सहायता के लिए नाम जान सकती हूँ आपका?
जी, मेरा नाम सोमू है। मैम हमने एक ऑर्डर किया था।
M I eleven T pro phone, उसका भी पेमेंट रिफंड नहीं हुआ है, मैंने उस फ़ोन को कैंसिल किया था।
ओके, आपका जो ये शाओमी का फ़ोन था, राइट?
जी।
आज शाम से पहले पहले वो आ जाएगा पूरा अमाउंट आपके अकाउंट में। आप निश्चिंत रहिए इस बात के लिए। Okay sir?
जी, जहाँ से पेमेंट डिडक्ट हुआ है ना वहीं पे रिफंड जाएगा ना?
जी जी सर।
जी ओके, यही जानकारी लेना था।
ओके ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे हमारी कॉल अमेजोन के customer care से कनेक्ट हो चुकी थी एंड उनसे मैंने बात किया, जो भी मेरा प्रॉब्लम था, ओके, अपने फ़ोन जो मैंने ऑर्डर किया था उससे जुड़ी जानकारी लेना था, ओके। तो गाइज इस तरीके से आप काफ़ी आसानी से अमेजोन के customer care से बात कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको ये video पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों आज की इस video को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।